नमस्कार दोस्तों स्वागत आपका हमारे चैनल में हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और घंटी को जरूर दबाईए दोस्तों फालगुन मा के अंतिम दिन पुर्णे मा को रंगों और उलास का त्योहार खोली मनाया जाता है दोस्तों ये एक ऐसा त्योहार है जो दूरियों को मिटा देता है रंगों की मस्ती में सरुबार लोग सारी परिसानियों को बुला देते हैं दोस्तों खोली को लेकर वास्तु में कुछ आसान से उपाई बताए गए है इन उपायों को अपना कर हम अपने जीवन को नए रंग से दोस्तों भर सकते हैं खोली एक ऐसा त्याहर होता है दोस्तों खोली के दिन ऐसे दिन होते हैं इन दिनों में दोस्तों किये गए कोई भी चोटे चोटे उपाय बेहत प्रभावशाली होते हैं और अपना परभाव बहुत जल्द दिखाते हैं दोस्तों आज हम आपको इस वीडियो में खोली के दिन आपके घर के मुख्य द्वार को लेकर एक छोटा सा उपाय बताने वाले हैं दोस्तों इस उपाय को करने से आपके घर से हो रही धन की हानी रुक सकती है दोस्तों अगर आपके वैपार में लगातार हानी हो रही है यह आपका वैपार दोस्तों लगातार मंदा चल रहा है आपके लाख कोशिस और लाख उपाय करने के बावजूद भी आपका जो वैपार है दोस्तों वो उपर यह आपको द्लाब नहीं दे रहा है तो यह खोली आपके लिए ब की अगनी से दुकान अपने दुकान और पर्थिष्टान के दोस्तों आगने कौन में सर्षों के तेल का एक दिपक जलाएं दोस्तों ऐसा करने के बाद आपने खोलिका की राख को लेकर अपने घर के दर्वाजे और अपने घर के चारों और दोस्तों चिड़क दें दोस्तों ऐसा करने के बाद आपने होली के दिन अपने घर के मुख्य द्वार पर गुलाल छिड़के और मुख्य द्वार पर दोस्तों द्वे मुख्य दिपग जलाएं दोस्तों ऐसा करने से आपके घर में आ रही नकारात्मक सक्तियां खतम हो जाती है और दोस्तों आपके घर से धनहानी भी रुक जाती है दोस्तों धनहानी या वैपार नहीं चल पाला किसी भी नकारात्मक शक्ती के कारण हो शकता है ओली के दिन ये उपाई दोस्तों बेहद प्रवावशाली उपाई होता है और आपका दोस्तों भाग्य जो है वो चमका सकता है दोस्तों अध्यान रहे ये उपाई करते वक्त स्वचता का ध्यान रखना है आपने नहादो कर एकदम स्वच होना है दोस्तों इस उपाई को बारे में आपने किसी से बात नहीं करनी है और चुप चाब ये उपाय करने के बाद अपने कारियों में लग जाएं दोस्तों उमीद करता हूँ कि मेरे द्वारा धी गई ये जान करी आप लोगों के लिए लाबदा इक्सित होगी हमारे इस वीडियो को शेर और लाइक जरूर करें धन्यवाद